हेलो दोस्तों तो कैसे आप सब उमीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे मैं धिरचकुमार स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल एच्केशन ये फीचर में आज हम आपके लेकर आए दोस्तों प्रसनालिक टू का भी यदि आपने इसके पहले वाले चै सबसे पहले आप तक पहुँचे तो चलेए दोस्तों हम आज स्टार्ट करते है प्रसनालिक टू का भी चलिए देखें इसमें परले इसमे फार्मूला होटा है इसमें दिया रहे गा दुभात बहुपत ठीक है देखें दुभात बहुपत द्विघात बहुपद ठीक दोस्तो यानि यहां करते देगा आपको fx बराबर ax square प्लस bx प्लस c ठीक दोस्तो जब भी question आएगा आपको द्विघात के रूप में आएगा यह इस में यहां दो पर दिया रहें गये आएगा ठीक दोस्तो तो हमारा द्वुघात पर दिया रहे गा ax square पलस 20 प्लस c के रूप में दिया रहे गा जहां कि a is not is equal to जीरो ठीक दोस्तो जो ए है यह जीरो के बराबर नहीं रहे गा ठीक दोस्तो तो चलिह हम इस के लिए पहले मानलिजे माना इसके के दो जुन्यक तो सुन्यक के अलफा और अलफा और ग्रिष्ट मित मैं था सब्सटो इसके हो मोंने दो सुन्यक तो सब से पहले हम एक बार क्या निकालेंगे सुन्यकों का योग ठीक है यह जिद्विघास हमें कर दिया रहेगा तो सबसे उसमें बोला रहेगा उनका योग बताईए यह तो गुड़न खंड बताईए ठीक दोस्तों तो सुन्यकों का सबसे पहले हमें योग निकालेंगे तो लिखें एक्स का गुड़ांग ठीक दोस्तों माइनस एक्स का गुड़ांग बटे एक्स स्क्वायर का गुड़ांग यह दोस्तों आपका फार्मूला होता है इस फिसी फार्मूले से हमें इसको हल करना है अब यहां पर ध्यान दीजिए सुन्य को का योगफल सुन्य कमारे क्या है अल तो जोड़ोता है ठीए कि दोस्तों तो तो माइनस वैंड कि एक्साद बिए एक्स तो क्या हो जाएगा विसके बक to दिया है X Square का गुठाइग तो जेकर आपको तो यहां पर लिख लेंगे हैं यहальной चोट यहां गदॉस्टा नतों यहां तोच्ट्टो आप हम क्या निकालेंगे सुन्य को का योग सुन्य को का निकालेंगे गुड़न फल तो लिख लेजिए यहाँ पेम तक एक स्फॉन्य को ऑग अचरपद बटे एक्स स्क्वायर का गुड़ांग ठीक दोस्तों यहां जो सी है यह हमारा क्या है अचरपद है यह सी दिख रहा है आपको तो सी क्या है दोस्तों अचरपद है तो जहां अचरपद क्या हो जाए दोस्तों सी और यक्स स्क्वायर का गुड़ांग यह स्क्वाय हमारा सुन्यक्त क्यामानेगा है माना इसके सुन्यक्त क्या लिखेंगे गुडण zg फ़ल निकाल क्या हो जाएगा अलफा into a beta यानी अलफा into beta बराबर निकलेगा सी आपन फ़ार्मुला हो जाएगा अगर सुन्यको का योग-स पूछेगा तो तो माइनेस बी अपाने अल्फाइपलस बीटारा आज माइन एक्स का गुरांग बटे एक्सि स्क्वाइर का लगाएंगे और शुन्नेको का योगुफल पूखेगा तो अचर प्द जहां सी रहेगा वहां उसको को लिख लेंगे और यक्स स्क्वाइर का गुडांग बटे में ठीक है दोस्तों तेरी आपका क्या हो जाएगा जो आएगा इसके रूब में वह यह आपका इस चैप्टर में अंसर हो जाएगा तो चलिए इस लेबल के पहले सवाल को देख लेते हैं ठीक है दोस्तों इस तरी सुन्यक ज्याद करना है ठीक है सुन्यक ज्याद करना है अलफा और बीटा हमें दो मान इसमें से सुन्यक ज्याद करनी है यह यक्स का मान ज्याद करना होगा जो भी दिया रहेगा उसके बाद इनके गुडांकों के बीच ठीक है दोस्तों सुन्यक निकलेगा था उनके गु क्वेशन देखिए ठीक दो तो पहले का पहला है आपका एकस स्क्वाइर माइनस टू एकस माइनस एट ठीक दो तो चलिए इस क्वेश्चन को हम हल कर लेते हैं सबसे पहले आपको करना होगा इस क्वेश्चन में जब भी ऐसा आएगा तो आप यहां लिखे हल लिखने के अब हम इसका गुडण खंड करेंगे ठीक दोस्तों तो गुडण खंड ऐसा पहाड़ा पढ़िया पहाड़ा पहलने पर आठ आए जोड़ने घटाने पर दो आए तो देखिए दोस्तों चार दूनी आठ और चार में से अगर हम दो घटा देंगे तो दो आ जाएगा ठीक तो लास्ट वाला जाया और फिर आय Eren घटा यह ओद अधिक दोस्तों अब क्या करेंगे इतना करने बांद हम दो-दो का जोड़ा बनाएंगे तो देखिए इन डोनों मेंसे क्ना कामन दीepht रहा है एकस्तों क्या हो जाएगा ओस माइनऽ चार प्लस इसमें सुच कामन दिख रहा है दो तो इसमें सम्क्या कामन लेंगे दो कोश्टक बचेगा एकस दो चाउक के आठ माइनस क्या हो जाग दोस्तों कोश्टक में चार बराबर जीरो अब आपको एक बात और याद रखने हैं यहां पर जब भी हम कामन लेंगे दोनों कोश्टक में वही अंक आना चाहिए वही दिया रहना चाहिए वही पाद आना चाहिए नहीं तो समनलीजिए आपका क्योशन कहीं गलत हो रहा है जिया फ्लस दोस्तों गहीं अब यहां से X-4 ब्राबर 0 मानेंगे तो X ब्राबर निकंठा लेंगे कितना निकलेगा इस तरफ माइन डाबर गुस्तरफ जाए किसमें हो जाएगा दोस्तो प्लस में तो X benefits कमान कितना निकंठा निकंठा जाएगा 4 निकंठा जाएगा ठीक है दोस्तो अब यहाँ X P PB, 2 बराबर भी 0 है दोनों के बराबर अलग लग 0 मानेंगे तो X simplu बराबर 0 तो X बराबर निकालेंगे, क्या निकलेंगे दोस्तो माइनस 2, तह सुन्यक इसके दो गुढ़ंक निकलेंगे, ठीक दोस्तो शुन्यक क्या क्या निकले हैं पहला लिखला है चार और क्या निकला है माइनस दो ठीक है चार और माइनस दो हैं यानि इसके किद्र सुन्यक निकले दो सुन्यक निकले पहला निकला चार और दूसरा रिकला माइनस दो हैं अब हमें बोला सत्यता की जांच कीजिए तो सत्यता सत्यता की जाच करने के लिए सबसे पहले जो समिकराण दिया था इसको लिखेंगे लिखेंगे कोते हैं उसको हम क्या कि अभुद्ध सी स्कॉाइर माइनस टू एक्स माइनस 8 एट धोफटो इद्ना समीके धिया रहेगा इसको लिख देंगे लिखने आघ को क्या करनी होगी सबसे पहले क्या करें यहां से यहां से यह सी का मान निकलेगा लगा लक्ष बराबर कुछ नहीं तो एक यह बराबर कितना निकलेगा दोस्तो माइन्स 2 चिन न के सांद आपको लिखने ठीक है तो तो कितना हो जाएगा माइनस दो और सी बराबर है सुन्य को को क्या बोला है सबसे पहले हम इसका निकालेंगे सुन्यको का योगफल लिखिए योगफल करणा तो सुन्यको का योगफलल अगर निक tortoise पहला कितनाए hell है चार तरहां देंगे 4 और प्लस योगफल में क्या लगता है प्लस अब दूसरा किया माइनस दो ठीक दोस्तों अब इतना करने के बाद आप क्या करेंगे चार को ऐसे रहने देंगे प्लस माइनस माइनस दो हो जाएगा और चार में से दो घटे कितना है गया दो अगर हम सुत्र से हल करें इसको तो सुन्ने को का योगफल देखिए यहीं निकालना आपको शुद्नको का योगफल कि बराबर क्या होता है माइनस बी अपान अभी आपको फार्मुला शुरूम बता आगया ठीक दोस्तों यह सुन्नको का योगफल बराबर होता है माइनस बी अपान ए यानि अलफा प्लस बीटा बराबर माइनस बी अपान ए तो देखिए माइनस माइनस दिया माइनस लिख बाटे अब क्या है याँ नीचे कितना मैनेस अक कामान कितना नीचे गया रख देड़ है अब क्या हो 602 अहां पर स्ट्र के माधिय से यहीं हमने सतता इसी तरीके से ग्याद करने ठीक दूस्तों अब निकालेंगे सुन्ने को का गुड़न फल लिखें आपे सुन्ने को का गुड़न फल तो सुन्ने को का गुड़न फल क्या होगा दोस्तों पहले इनका गुड़ा हो जाएगा गुड़न फल मलग गुड़ा हो जाएगा तो सुन्ने को सुन्ने क्या निकले मारे पहला निकला है चार दूसरा निकला है माइनस दो तो चार गुडते क्या करतेंगे माइनस दो अभी सक गुड़ा कर दिजया तो चार माइनस आफ निकलेगा ति के अब इसकि को फार्मूले के तोर्फ अल करेंगे कि शुन्य को сообщ ф तो सुन्यको का गुढन फल लगाएं अगर लिका लेंगे तो क्या होता है दोस्तोड़ सी अब आन यह ओता है सी अब अब था था तो माइनस आठ तो रखेंगे बटे एक ऐख 1400 नहीं होती ठीक दोब्राबन कि ना सुन्ने को का गुरंपल औहाया सथहारण तर्फ को निकाले तब ही सथ्ट्रेस से निकाले तब ही मार का तकी जांज करनी ठीकнул ह मारा और बराबर आ रहा है सुन्य को का योगफ़ल साधान तोर पे निकाले तब दो आया तो इसके गुडाइब को सुन्य को में क्या सतता संब्ध में सतता ग्यांद करनी थी तो यह हो गई सतता ठीक दोस्तों बराबर आ संब्ध ठीक है तो चलिए हम next question देख लेते हैं पहले का दूसरा देखिए दोस्तों पहले का दूसरा दिया है four s square माइनस four s plus one ठीक दोस्तों अब आपको इसको हल करनी है और इस में आपको पहले क्या? निकालना है सुन्यक निकालना फिर उन्यक को थक उडांको के भीस संबंद की सत्ता क्याइद कर姓 पाले निकालना Exit का दूसरा भी होगा वह थी कि गुरुष्टो चलिंग अहाशना लेते हैं देख लेते हैं अब हम देख लेते हैं पहलेगा दूसरा तो सबसे पहले आप इसको हल करिए तो लिखें यहां पर हल लिखने के पाद आप क्या करेंगे इसको लिख लिए डायट 4x square minus 4s plus 1 ठीक दोस्तों अब बराबर आप क्या माल लेंगे इसके जीरो माल लेंगे अब ध्यान दीजे जो लिखना नहीं होता दोस्तों आपको लिखना नहीं होता दोस्तों आपको संधाने के लिए यहां पर 4 पहाड़ा पढ़िए पहाड़ा पर नेपर 4 आए और जोड़ने घटाने रहां कितना चार ठीक है तो की रहा हिंगे इस स्कोर उसको इसे लिख लेंगे यह 4s है ठीक है दोस्तों माइनस क्या लिखेंगी 2S-2S, देखिए, 2S, 2S oynay अगर, इस है, अब 2S, 2S जोड़िए तक कितना हो जाएगए, 4S आ दो दूनि कितना हो जाएगा, 4, ठीक है, और, लाश्ट में कितना है प्लस बनियुदर 2 को नहीं लिखना है अब आपको क्या करनी है सबसे पहले जब आइसा हो जाय ताप 2-2 का लिए जोड़ा बनाने हुग हुद दोटोन यहां पर आपको जोड़ा बना लेना है यहां फोर एस सुक्क्यार यहां है तो देखा जाये इसमना क्या किया कर लिए कामन कि कर लेंगे तो क्या क्या कर dock in in to 10 में डिक रहें नई झाया कुछ कामन क्या नहीं दिखेगा माइनस लिजिया और एक लिए जहां कुछ भी नहीं common दखिए दोस्तों वहां पर क्या common होता है एक common होगा ठीक है तो यहां कोस्टम क्या होच चाहेगा टू-そ प्लस वन ठीक दो और बराबर आप क्या मान लिए जीरो अब देखिए क्या करना है 2S-1 और यहां पर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा अब देखे 2s माइनस 1 और 2s माइनस 1 दोनों में मिल लाए न तो इसको क्या करेंगे अब कामन कर लेंगे 2s-1 हो जाएगा अब क्या हो जागला 2s-1 ठीक है और पूरे के बराबर में क्या हो जाएगा दोस्तों सुन्य हो जाएगा अब आपको क्या करनी है कि शुन्य ज्यात करनी है ना तो सबसे पहराल अलाग अलाग वल दे लेंगे तो 2 S minus one बराबर हम क्या मालगे? जीरो माल लेंगे ठिक है किस्की माल निकाल लेंगे? यह की इस इसके पहले शौina में x दिया थो दो गामान निकाल ले थे लेकिन इसमें स दिया है थो हम तो एस का मान कितना निकला है यहाँ पर एक बटा दो इधर भी हल कर लेते हैं अब क्या होगा 2S-1 बराबर क्या है, 0 इसमें भी S, तो क्या निकलेगा 2S बराबर क्या हो जागा, एक निकल जाएगा माइनस में धर आएक इसमें हो जाग दोस्तो S बराबर निकलेंगे तो S बराबर निकलेंगे, एक बटा कितना जाएगा 2, त्यानि हमारा 2 मान निकला s का तो हम यहां पर लिख सकते हैं 4s2-4s4s1 का क्या शुन्यक 6 बराबर क्या है पहला क्या निकला 1 बटा 2 और 1 बटा 2 है ठीक दोस्तों हमारे 2 सुन्यक निकले पहला एक बटा दो फिर एक बटा दो निकला अब आपको क्या करनी है सबसे पहले जो पहले question दिया था उसको लिख लिजे तो क्या दिया था 4S square minus 4S plus 1 हमें सत्यता की जांच करनी है तो यहां लिख दीजे सत्यता की सत्यता की जांच सत्यता की जांच ठीक दोस्तो सत्यता की अभी में क्या करनी है जांच करनी है तो सबसे पहले 4S square minus 4S plus 1 लिख दीजे उसके बाद यहांस A B और C का मान निकाले तो A बराबर निकालें किदना आएगा इस अब तो आप इतना करने के बाद आखो क्या करनी है सब्सक्राइब कर रही है यह बीसी का मान निकल गया अब सबसे पहले लिखिए सुन्यको का योगफल निकालेंगे तो यहां पर लिखिए सुन्यको का योगफल कि शुन्यको का योगफल तो यहां पर एक बटा दो फिर कितना निकला एक बटा दो लिख लीजे उसके बाद किया करें योग में जोड होता है जोड देते हैं तो नीचे दो दो समान तो नीचे दो ही रहेगा ऊपर एक एक कितना हो जाएगा दोस्तों दो हो तो दो एक का दो यानि हमारा सुन्ने को का योगफल कि इतना आ गया दोस्तों एक आ गया अब हम सुतक के तरीके से निकाल लेते हैं सुन्ने को का योगफल शुन्यको का योग फल तो सुन्यको का योग फल आप किस से निकालेंगे फार्वूले से तो सुन्यको का योग फल वारा क्या होता है माइनस बी अपान ए अब क्या करेंगे माइनस बी तो माइनस यहां रहे गाई बी कमान कितना है माइनस चार बटे एक आमान कितना है यहां देखिए निकला है चार तो यहां क्या लिख देंगे नीचे चार अब देखा जाए तो माइनस में माइनस से गुड़ा वगत प्लस हो जाएगा यानि कितना हो जाएगा यहां पर चार हो जाएगा ठीक है तो यहां लिखेंगे चार बटे अब यह कितना नीचे चार तो चार से कट जागा चार तो चार एक का चार यानि कितना माना जाए दोस्तो एक आ जाए ठीक है तो देखिए इधर साधान तर भी एक आया और फार्मूले से भी एक आया तो सत्यता सत्य है यहाँ पर अब हम क्या निकालेंगे योगफल का सत्यता सुन्यक将 फाल पराबर दोस्तों होता है से ऐपाराण ठीक है अब देगा पर फारमूलर्य से लिख दिए दिए तो ₹ उन्यक्षा बढ़ियए स होता है तो सी की अमार्ण देखा साय गुडम है कितना होता है एक और एक इना है फोर तो कि it, баटा चार किमकर आदल देखें तो शुन्यको का गुड़न फल तो शुन्यको का गुड़न फल इसमें निकालेंगे तो इसमें क्या होगा सुन्यक फले कितना दिया एक बटे दो दिया फिर गुड़ा करेंग कितना एक बटे दो एक में उपर गुड़ा जब भी होता है भिन्नो का तो ऊपर उपर होता है नी सुननकू का योगफल निकाला गया फार्मूले से गट शार ताहरा आया यिज यहां भी सत्या क्या है दोस्तो थिक है तो चलिए अब दोस्तों नेक्स्ट क्येसरण देखें आइखा पहले का पहले का तीसरा लेताइ पहले का तीसरा दिखिये दोस्तों पहले का तीसरा दिया है 6X square minus 3 और minus 7X ठीक दोस्तो जब भी इस तरीके का सवाल आपको दिया रहेगा तो सबसे पहले हम इस सवाल को बनाएंगे देखिये यहाँ पर X को बाद में दिया है चले अब हल करते हैं हल तो हल में क्या लिखेंगे 6x स्क्वाइर माइनस 7x माइनस 3 इसक्वाल टू क्या जीरो ठीक दोस्तों शुन्नी मानने के बाद आपको इसा गुड़न खंड करना है तो सबसे पहले दिखेंगे सब्फिए आपको लिखना शंट में कानल च्वालिक्ञत लिखेंगे जोड़ने जोड़ने घटाने और उसा आ लिख लेते हैं सिक्स एक्स स्क्वाइर माइनस नौ यक्स प्लास अभी हाँ प्लता नौ मैंससे तभी हो जैगा लेकिन यहां पर है नहीं नौ में से प्लस कर देंगे दो घटेगा वह लिखनी है तीन लिखनी है तीन वराबर क्या हो जाएगा जीरो अब हम यहां पर दो दो का क्या बना लेंगे दोस्तों जोड़ा बना लेंगे ठीक है इतना करने बाद को जोड़ा बना लेना होता है देखिए इन जोड़ा में कुछ कामन दिख रहा है तो देखिए यहां हमको यहां एकस है यहां कितना से लिखे लेंगे माइनस तीन तीन मतलब दीख रहें रहा है जहाँ कुछ नहीं जहां कुछ नहीं कौमन दिखेंगों तो वहां क्या कामन करें दोस्तों वन कामन कर लेंगे तो यहां क्या प्चेगा-3 3 is equal to 0 अब दिखे दोनों ब्रेकेट में दोनों समान आया दोस्तों अगर समान आया था आपने गुड़न खंड सही किया है तो 2x-3 और 2x-3 दोनम समान बराबर आया यानि हमारा गुड़न खंड जो है वो शर्त है भी ठीक है अब आपको क्या करनी है इन दोनों को लिख लेना है है तो टू-13 costs हो सब्सक्र थे को स्बस्राइब करना होगा तो अगले को सब्सक्राइब करें गया तो दोनों के बराबर 0 है तो हम अलग-अलग मान के हैं क्या निकालेंगे X निकालेंगे तो सबसे पहले क्या करना होगा तीन को उस्तरा पंचांतर करेंगे तो 2X बराबर कितना निकल जाएगा 3X बराबर निकालेंगे कितना जाएगा दोस्तों 3 बटे 2 टीक है यहां से X का मान निकला एक सुन्यक निकला दूसरा सुन्यक निकालने के लिए दूसरा गुड़न खंड लेंगी तो दूसरा गुड़न खंड क्या है 3X प्लस 1 is equal to 0 यह एक को हम उस तरह पंच्हांतर कर देंगे तो 3X बराबर क्या निकलेगा माइनस एक क्योंकि इस तरफ यहां से 1 तराबन निकलेंगे तो माइनस एक बटे 3 कहां चला जाएगा दें तीक दो चलlorा करेंगे हैं सत्तिता की जांच किरेंगे ठीक दोस्तों लिखेंगें यहां पर सत्यता की जांच सत्यता की जांच में हुआ क्या करते दोस्तों पहले जो क्योष्टन दिया रहा था उसको लिख लेते हैं तो क्या दिया है 6x-7x-3 अब यहां से आपको दोस्तों सबसे पहले काम करना होगा a b और c का मान निकालेए A बराबर कितना निकलेगा 6 B बराबर माइनस 7 और C बराबर माइनस 3 ठीक है तो चिन के साहत आपको मान लिखना है अब हम सबसे पहले क्या निकालेंगे इसके देखें 2 सुन्यक निकले न तो आप यहाँ यह भी लिख सकते हैं 6 X स्क्वायर माइनस 7 X माइनस 3 के सुन्यक ठीक है तो लिख देंगे किद पले क्या निकला है 3 वटे 2 कामा माइनस एक वटे 3 यहीं दो सुन्यक निकले न तो इसको लिख लिए अब आप क्या करेंगे हैं लिख दीजिए तो अब हम निकालेंगे सुन्यक का योगफल सबसे पहले निकालेंगे सुन्यक का का योगफल तो इसको मोय क्या कर देंगे माइनस एक वटे 3 अब हम इसको क्या करेंगे 3 बटा 2 को ऐसे ही रहने देंगे प्लस माइनस माइनस 1 बटा 3 चलिए हल कर लेते हैं इसको 3 तरिक का 9 और 2 एक का 2 बटे 2 तियाई 6 ठीक दोस्तों अब इसको हम घटा देंगे तो 9 में से 2 घटे कितना चेगा साथ और निचे कितना रह जाएगा 6 ठीक है यानि साधारण तोर पर कितना आया सुन्यको का योगफल साथ बटा 6 अब फार्मूले सब देख लेते हैं तो सुन्यको का योगफल सुन्यको का योगफल तो सुन्यको का योगफल साथ महां यहां देखा देखाए अब साध भाटा अच्छा है तो यहां पर सतत्ता की योगफल सुन्यकों का योकफल सतत्ता निकाल ली थी अब हम क्या निकाली है सुन्यकों का गुडण फल निक्या करेंगे दोस्तों हम इसका गुड़ा करतेंगे जो सुन्यक निकले सुन्यक क्या जाता है ठीक दूच्टेका फ्वसे पर क्या बचेगा ऐगा और नीचे क्या बचेगा दो बचेगा टेक दूच्टो तो यही आपका क्या हो जाका चुन्यकों का गुड़न फल वो साधार तोड़ных यहां हम फार्मूले से स्टेइंग देख कितना दिया है माइनस तिन दिया है एक मान कितना दिया हैं यहां पर देखिये 6 लिख है तो तीन का तीन तीन दुनी माइनस सदान कपने दो अब बैसे ऋसह की सतता जो है वह सत्य थीक दो सफ़ें लेते हैं क्वेस्टन नमबर 2 क्वेस्टन नमबर 2 का पहला पढ़े लेते दोस्तों क्या बोला है नीमन बहुपदो के सुन्या ज्ञाद कीजिए और श्ुन्यकों तथा गुडांकों के बीच के संबंद की सतता जांच कीजिए जो इसके पहले वाले में सवाल में करना ता यानि फर्स्ट वाले question में करना था वह सेकेन्ड वाले में भी करनी है लेकिन यहाँ पे सिफ दो ही पान दिये रहे हैं प्लॉस एट यू कि बराबर में क्या माल लेंगे ठीक है यह यू है बराबर में सुनी माल लेंगे weight इसलिए मानेंगे क्योंकि हमसे क्या क्या यहां पर सुन्यक पूछा है तो सबसे पहले हम सुन्यक निकालेंगे तो सुन्यक निकालेंगे लिए तो कवान क्या दिख रहा है तो चार यू बराबर निकालेंगे जब हो जाएंगे यहां से चार कर जाएंगा यू सी यू कटए एक यू बचेगा ठीक है और दूनी आठ दो बचेगा एक यू से कट जाएगा बराबर में क्या हो बराबर 0 माननेंगे तो यू बड़ाबर किन्दा निकलेगा दोस्तोर क्योंकि अगर निकल दो सबसे इत blanks स्क्वाइर प्लास एट यू के दो कि शुन्यक के सुन्यक क्या क्या निकले जीरो और कि माइनस दो ठीके दोस्तो हैं इसके दो सुन्यक निकले हैं इसके दो सुन्यक क्या निकले जीरो और माइनस दो अब आपको क्या करनी है सबसे पहले आपको क्या करना होता है आपको यहां पर लिख देना होता है सतता की जांच करने के लिए क्या करेंगे जो क्यों दिया रहा था उसको से पहले फिर से यहां लिख लेते हैं से यहां से पहले हम A एक अमकीटा निकले दोस्तों चलते हमाने करें फोले से यहां पर इसको हल करेंगे आपको साधार तोर पर निकालना है सतता की जांच कर रही है उसके बाद से से निकालना है देखना दोनों अगर बराबर आएंगे तो चुन्यकों का तो सुन्य ने को का योगफल करना क्या दिया है जीरो प्लस 2 निखें है साधान तोर पर सुन्य को का योगफल किया निकलिक तो माइनस दुख लिए से देख Dü इस सुन्य को का योगफल वराबर क्या होता है माइनस बी अपानद कितना दीह ई एंड फोर तो 8 तो माइने सब खते 509 तो नहीं करते देख लेते हैं और सबसे पहले क्या क्या कि बुड़ा निकाली ृश्थ कि आ सखो सुन्य में में एक मिलवास अट कितना से निकाल लेते हैं तो 가 तो शुन्य को का गुड़न फल अब फार्मुले से क्या होता है सी आपान एक तो सी का मान कितना निकला है जीरो और एक अमाल चार अगर हम जीरो में चार से भाग देंगे तो जीरो ही आएगा ठीक दोस्तों तो अबता जाँच हो गई आपको गुडन फ़ल साधाना तवर भी जीरो आ रहा है और फार्मूले से भी क्या रहा है जीरो आ रहा है योग फल भी माईनस दो आ और फार्मूले से माइनस दो आ रहा है अगर तो सत्तता की जांच हमय क्या करने पर यह सत्य पाया गया ठीक दोस्तों अब हम नेश्ट क्वेशन देख लेते हैं कि चले देखे दोस्तों दूसरे का और दूसरे रहे कर दिया है लिक दोस्तो तो सबसेाइब क्या करना होब अ हल क्या करना होगा क्या लिखेंगे लिएथ learning K भुच तरब क्या करेंगे वेच देंगे तो T स्कॉयर बराबर क्या हो जाएगा- 15 माइनस में था सथर और क्या हो जाएगा ठीक दोस्तों यह लग प्लस कांधोर काण लेगानिक लेंक टीक्तों उसका जो मान आएगा या तो प्लस में आएगा या तो माइनस में आ सकता है तो कांड़ी के अंदर कितना आ जाएगा पंदर हो जाएगा अब हम चलिए आगे हलका लेते हैं तो यहां देखा जाए ट के दो मान निकलें एक प्लस करणड़ी के अंदर 15 और एक क्या है माइनस करणड़ी के अंदर 15 तो यहां लिखे टी स्क्वायर माइनस 15 ठीक है टी स्क्वायर माइनस 15 के शुन्यक पहला निकला है करड़ी का अंदर 15,2 मान निकलें इतना लिख लेने के बाद है अब हम निकाले पहले सुत्र की निकालते हैं आपको यहां समक्ते हैं निकालते हैं तो तो यहां एक सब्सक्राइब करने है तो यहां पर सुन्य को का दो योग फ़ल साधारान तोर पर लिखें पहले योग फल्पल यहां लिखना चाहरे लिख देघीए स seulement ट कि जाँच संट्रा कि जाँच करेंगे सुन्यों कर योग फल्ग थे जोड़ के इना कितने फंद्रय dough along योग फीर क्या होress पंद्रप्लस मैंनस मांकर कढ़या जाँर आदध एहां जब्छसे रेगा म्माने-कwelणी T प्रावर में ये मैंने में तो भूर में जाएगा जिरू थार्फाल require 190 निकाला गया इसके सुमेईटान भारमूले से देख लेते सुने को सुन्य को का योगफल तो सुन्यको का योगफल ऐसे निकालेंगे तो क्या निकलेगा माइनस B अपान A होता है तो ठीक दोस्तो माइनस B कमान कितना है सुन्य हो जाएगा और A कमान A एक में सुन्य कमान अगर हम सुन्य में एक से भावग देंगे कितनक दोस्तों तो सुन्य को का योग्फल फार्मुले से सुन्य आयां और वाईसे भी तौर गुडपल तो गुड़न फल निका लेंगे तो पहले सुन्य क्या दिया कंड़ी कंदर 15-15 गुरते ጥ समान क्रूल निकालते हैं तो सुन्य कों क्या करते हैंaland कुछit आप सब्सक्राइब समान है खरते हैं हमने किसा करते हैं निकालते हैं फार्मूले से निकाल लेते हैं तो सुन्यको का गुडण फल निकाल लेगे जा तो सी अपन एक तो सी कमान कितना दिया दोस्तों माइनस पंदर और एक कमान कितना है एक तो नीचे किना लिखेंगे एक अब 15 बटा एक नीचे एक की वैलू नहीं होती तो यहां क्या हो जाएग मैनस 15 तो दो देखें सुन्यको का गुडण फल मैनस 15 है फार्मूले से अ साधार्ण भी सुन्यको का गुडण फल कितना है मैनस 15 तो सुन्यको गुडण फल भी आपस में क्या है सत्य है यानि इसकी सत्यता की जांच हो गई ठीक दोस्तो अब चलिए Hopkins question देख लेते हैं दूस डूसरे का तीसर ना क्दूसरे का तीसरा दिया है ट्री एक्षी स्कुर्स कि माइनस एक्स माइनस फॉर ठीक दोस्तों अब हमें इसको यहाँ क्या गयाद करना है फिर उनके बीच की संबंद की क्या नीकाल लिए श्रत्त तजाच करनी है तो सबसे यह था 3 x square minus x minus 4 बराबर क्या माल लेंगे दोस्तों शुनी माल लेंगे ठीक है अब सबसे परड़ें क्या करें यहां गुड़ा करेंगे तीन का गुड़ा किसमें करेंगे लास्ट वे तीन चब कितना जाएगा दोस्तों 12 आ जाएगा आपको लिखनी नहीं है ठीक हम समझाने के लिए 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 रहना होता है लिखा नहीं जाता ठीक है अब ऐसा पहाड़ा पढ़िए पहाड़ा पढ़ने बारा है जोड़ने घटाने पर एक आए तो चारत यहीं बारा और चार में से अगर तीन घटे कितना जाएग दोस्तों एक आ जाएग ठीक है तो लिख लीजिए 3x स्क्वाइर माइनस 4x प्लस 3x माइनस क्या 4 is equal to 0 ठीक दोस्तों अब देखे चारत यहीं 12 हो जाएगा और चार में से तीन घटे कितना चाएगा एक बगल में अक्स है ही अब हम दो दो का क्या बना लेंगे दोस्तों जोड़ा बना लेंगे ठीक है जोड़ा बनाने एक बा 3 बचा रहेगा 1 x से 1 x कचे एक बचा रहेगा माइनस 4 है 4 दिख लिए चैक क्योंकि 1 x से x कट जाएगा ठीक है प्लस यहां कुछ कॉमन दिख रहा है नहीं ना एक कामन करेंगे अब गुड़ा भाग करेंगे तो 3x ही आएगा प्लस माइनस माइनस हो जाएगा एक का भाग लिख देंगे x plus one is equal to zero ठीक दोस्तों अब यहां से में दो सुन्यक मिलता है तो इसको निकाल लीजिए तो एकस माइनस फोर दिया है और यहां क्या दिया एकस प्लस वन बराबर जीरो तो पहले लिखिए 3x-4 is equal to zero हम यहां से क्या करेंगे x कमान निकालेंगे तो 3x बराबर इस तरह माइनस में इधर किस में हो जाएगा प्लस में तो क्या हो जाएग दोस्तों 4 हो जाएगा अब आपको क्या करनी है x बराबर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा नीचे 3 चलाएगा तो 4 बटे क्या हो जाएग दोस्तों 3 तो x कमान निकलेंगे यहां पर 4 बटे 3 दूस सबसे पहले क्या करनी होगी सबसे पहले आपको निकालना होगा सबसे पहले हम लिखेंगे सत्ता की जाच करने क्लिए क्या करेंगे हम सबसे पहले लिखेंगे जो यह क्यूशन दिया रहता है तो question क्या दिया था? 3X square minus X minus 4 ठीक दोष्टो यहां से हम A, B और C का क्या निकालेंगे? मान निकालेंगे तो यह हम यहां से A, B, C का मान निकालेंगे तो क्या निकलेगा? देख लिजिए A बराबर निकलेगा 3 B बराबर निकलेगा minus 1 के सांत कणा लिखना हो लगा अब क्या है निकालेखेumed को का योगफल के निकालेंगे तो क्या हो जाएगा चार बटा कितना निकला है तीन और माइनस एक ठीक दोस्तो तो चार तीन एक का तीन तो चार माइनस क्या हो जाएगा तीन बटे नीचे कितना तीन घटाएंगे तो कितना हैगा चार में तीन घटे एक बचेगा और नीचे कितना जाएगा दोस्तो तीन ए करा सुन्ने को का करे सुन्ने को का योणफल कि सुन्ने को का योगफल बराबर हो जाएगा माइनस लगा क्या दिया है तो घमाण कीदना है यहां से माइनस एख ओम प्लस और नीचे किना है एक बटा तीन देखे साधा और भी आ गया और फार्मूले से भी आ गया ठीक दोस्तों अब हम क्या निकाल लेंगे सुन्न को का कि गुड़न के फल कि गुड़न तो बराबर चार बड़ा किनना है तीन अब गुड़ा किससे करेंग माइनस एक से जब गुडा करेंगे तो चार एका 4, तो माइनस 4 हो जाएगा, और नीचे किटना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, ठीक है, firearms, ब्रूर पे निकालेंगे, अब हम इसको फार्मूले से निकालेंगे, तो 0CD का गुड Chrondle, ब्रूर्फ में फल बड़ावर, question number 3 question number 3 question number 3 बोला है यदि बहुपद 2x square plus 3x plus lambda का 1 सुन्यक 1 बटा 2 हो तो lambda का मान किजिए ठीक दोस्तो अभी इसके पहले फारूले में सवालों में जब भी मैंने x का मान निकाला तो वो जब भी कोई मान सुन्यक निकाला वो किसका मान था x का तो यहाँ x का मान दिया है तो सबसले question लिग लिजे बहुपद आपका जो दिया उसको लिग लिजे बहुपद तो बहुपद आपका क्या दिया है 2x square plus 3x plus lambda ठीक दोस्तो यह आपका दिया है अब आपको क्या करनी है इसमें से हमें x का एक सुन्यक दिया है यानि x पराबर किया दिया है एक बटा 2 और हमें lambda की क्या पूछा है मान ज्याद कीजिए यानि हम lambda का यहाँ पर मान ज्याद करेंगे तो सबसे पहले चलिए हम हल करते हैं और हम मान निकाल लेते हैं तो यहां लिखिया आप हल question क्या दिया है लिख लीजिए तो 2x square plus 3x plus lambda ठीक दोस्तो और हमें lambda की मान गया दिए तो यहां पराबर हम क्या मान लेंगे दोस्तो 0 मान लेंगे अब हमें देखिए x का मान कितना दिया एक बटा दो दिया है तो जहां जहां x से वहां क्या रख देंगे एक बटा दो रख देंगे तो चलिए देखिए 2 ऐसे ही रहेगा x का मान कितना एक बटा 2 और पूरै की square लगा दिजिए plus 3 यह 3 के ऐक सो कि निकलेएं का एक स्कॉरार करेंकर यह का एगा दो का स्कॉरार चाहर बडस्ट दो प्लस लेंड यहां सुरा में नुड़ दो ठीक के दोस्तो अब देखाएँ है दो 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 नी चार कड़ गया तो यहां ऴचा एक बट्टा दो आफ प्लस अ 3 कि अधै दो प्लस लेमडा बराबर यह इसका नीचे कि क्या हैं हर समान है तो और झाइगा जुढ़ और यहीं आफेसा of यह जोर रहता or टी जैता और लेंडा की मानकाद करते हैं तो दुब्स यह क्या बचेवार्ट सब्सक्राइब हो डुर्ट कर दोस्तों लेंडा यहाँ यहां फिर फ्र दैज्माट निका लेंगे तो यहां 2 इस तरफ प्लस में उस तरफ किस में हो जाएगा माइनस में माइनस क्या हो जाएगा 2 तो लेमडा अगरावा निकलेगा दोश्टो माइनस दो ठीक दोस्तो यही आपका क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा ठीक है तो चलें next question दख लेते हैं देखें दोस्तो, question number 4, सबसे पहले question number को पढ़ लेते हैं, question number 4 दिया है, यह दि बहुपद x square minus 4 root में 3x plus 3 के सुन्याख, alpha था बीटा हो तो, alpha plus beta minus alpha into beta का मान ग्याद कीजिए, ठीक दोस्तो, जो सबसे पहले बोला रहे करें, उसको आप लिख लिया करें, ठीक है, हमारा सबसे प पहले उसको लिखें, यहां दिया है, बहुपद, बहुपद, बहुपद क्या दिया है अपका, x square minus 4 root में 3, बगल में x plus 3, के सुन्याख क्या है, alpha बीटा है, ठीक है, और मान किसकी ग्याद करनी है, alpha plus beta minus alpha बीटा, इसी का हमें क्या ग्याद करना दोस्तो, मान ग्याद करनी है, अगर देखिए, इसमें से alpha बीटा, alpha into बीटा का मान निकल जाए, तो हम इसमें पूरे का मान ग्याद कर जकते हैं, तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, इनका मान निकालेंगे, ठीक दोस्तो, इनका मान निकालेंगे, क्या करते हैं, फार्मूल आपको हम उसका मान निकालेंगे तो पहले देखा ए बराबर कितना निकलेगा एक, बी बराबर निकालेंगे तो माइनस फोर रूट में त्री, और सी बराबर कितना निकलेगा तीन निकलेगा ठीक है दोस्तों, तो पहले हम इतना हल करने के लिए इतना हम मानोहा निकाल लेंगे मान जब निकल जाएगा तो सबसे पहले आप क्या निकल लेंगे सुन्ने को का योगफल तो लिखें यहाँ पर सुन्ने को का योगफल तो सुन्ने को का योगफल है निस सुन्ने किसके क्या बोले हैं अलफा और बीटा है तो छुन्यन का रफा बीटा का योगफल क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस बीटा, बराबर पफर्मूला वहते हैं? मैनस B अपन A, शुन्यको का योगफल का फर्मूला यह होता है, मैनस B अपन A, ठीक दोस्तो? अब हम निकालेंगे सुन्यको का गुड़न फल अलफा प्लस बीटा कमान निकल गया अब निकालेंगे गुड़न फल तो लिखे सुन्यको का गुड़न फल तो सुन्यक क्या है मेरे अलफा इंटू बीटा गुड़न फल मलब गुड़न फल इनका गुड़ा हो जाएगा सुन् 4 लिख लेंगे ठीक दोस्तों अब हमएं किसकी मानग्याद करनी है लिख लिख लिए निखा प्लस बीटा-csap करना है तो लिख लिए अलफा प्लस बीटा बीटा-csap ठीक दोस्तों अब इसका कोई हल नहीं दिख रहा है तो आप यहीं क्या कर दीजिए इसका अंसर कर दीजिए ठीक है दोस्तों तो चलिए अब next question देख लेते हैं देखें दोस्तों question no.5 question no.5 बोला है आपसे यदि बहुपद 2x square minus 7x plus 3 के सुन्यक P तथा Q हो तो P square plus Q square का मान ग्यान कीजिए इसके सुन्यक आपको क्या दिया है P square आपका सुन्यक जो था alpha बीटा था लेकिन इसमें जो सुन्यक दिया है P और क्या क्या दिया है 2x square minus 7x plus 3डिक दोस्तों अब बहुपद दिया है और इसके सुन्यक P तथा Q दिया मान किसका ग्यान करना है P square plus Q square का हमें क्या ग्यान करना है दोस्तों मान ग्यान करना ठीक है तो चलिए हम इसको आसान तरीके से हल कर लेते हैं सबसे पहले आप इसको हल लिखें यहां लिखें दोस्तों हल में क्योशन कितना दिया लिख लीजिए 2x square minus 7x plus क्या 3 जैसे इसके पहले वाले तो आप ने किया था वही सेम सेम करिए यहां पर पहले एक आमान निकाले लें इसको किन्ता निकलेगा दो वी ब्राबर माइनस 7 और सी बराबर है तीन निकल जाएगा ठीक दूसतों इतना करने के बाद आपको सुन्यकू का क्या निकल ना है योग लिखें शुन्यकू का योग फल ठीक है तो सुन्यको का योग फल क्या हो जाएगा सुन्यक इसमें क्या बोला है P और क्या है Q है तो P प्लस क्या कर दिंगे Q इसके सुन्यक दो P और Q है तो सुन्यक का योग क्या हो जाएगा P प्लस क्या हो जाएगा बराबर क्या होता है फार्मूला माइनस B अपान ठीक है दोस्तों तो माइनस B माइनस ऐसे ही रहेगा B कामान कितना दिया माइनस 7 अपान A कामान 2 हो जाएगा तो माइनस माइनस प्लस यानि 7 बटे कितना निकलेगा दोस्तों 2 निकलेगा ठीक है अब हम क्या देख लेते हैं स्सद्वन पोन निकाल गया अब शुन्यकों का निकाल लिजिए गुलन फल तो लिख यहां पी शून्यकों का गुलन पो फल तो सुन्यकों गुदन फल पराबर क्या होताह सी अपान टीक थो कमान कितना है 34 आ सब्सक्राइब कर ना तो सबसे पहले को क्या करने हैं टो इसका एक फार्मूला होता है सूत्रब् acute ना करने के बाद सबसे पहले किया करनी है जो मान निकला इसको रख दीजे आप देखे सबसों आ helpsU उसको देखिए क्वार्बर इसका हमें मान घ्याद करना है इसको ऐसे लिख दीजे प्लस टू इंटु पी क्यू करेंगों कितना निकला थी स्क्वार प्लस कि हिस्क्यूर क्यों कि चांद करना अगत कि कि या रख क्या होगा कर जाएगा बच्छे कि न थी कुंतर कर देंगे तो चाय बटे चार और तीन उस्तर जाएगा किसमें हो जाएगा स्वाइनस में हो जाएगा ठीक दोस्तों चले आगे देख लेते अब क्या करना सबस्क्राइब इसको इससे लिख लीजा कि पी स्क्वैर प्लस्क्यू स्क्वैर बराबर निकालेंगे तो ट्यारत यह रहा ही यानि 49 माइनस क्या हो जाएगा 12 बटे 4 हो जाएगा तो P स्क्वाइर और प्लस Q स्क्वाइर बरबर निकालेंगे तो उनि 4 में से 12 घटाएं कितना से कैं गोड़स धो 37, और बटे कितना हो जाएगा चार, तो यह क्या हो जाएगा दोस्तो अंसर हो जाएगा चलिए next question देख लेते हैं question number 6 दोस्तों देखिए question number 6 बोला है आपसे यह दी बाउपद है 3x square plus 11x minus 4 के सुन्यक m तथा n हो तो m upon n plus n upon m का मान ग्यांत कीजिए तो सबसे पहले जो बाउपद दिया है उसको आप लिख लीजिए और इसमें जो सुन्यक था वो बदल दिया है सुन्यक का नाव क्या रख दिया है m और एं रख दिया ठीक है सबसे पहले इसके पहले फालने पीक्यू था उसके उस से पहले सवाल में अलफा भीच आता अब हर इसमें ओर n दिया तो लिखे छटमे सब दिया है रहो कि बहु पद सिका बहु पद्दिए आपका 3 peque simply स्क्वायर माई प्लस 11 एक्स माइनस फूर ठीक दो और इसका बाउपत क्या दिया है अब मान किसका ग्याद करना है एम अपान एन प्लस एन अपान एम का हमें मान ग्याद करना है ठीक दो तो चलिए हम इसको अब हल कर लेते हैं तो सबसे पहले आप क्या लिखे जो दिया गया उसको लिख लिए और इसमीन захem contrai करता है मान निकालना ओटा ठीक यहां लिखे हाल कि बीका 11 और सबसेट आपकर ना करने हैं ह। अब क्या करने हैं सुनने को किशнул लिखे लिए तो यहां लिखें चोन्य योग योग महला सुनने कावक क्या है M और N है तो M प्लस क्या हो जाएगा N बराबर माइनस B यापान ठीक दोस्तो अब द्याण दिजिए माइनस B कमान कितना है 11 तो 11 हो जाएगा अजैने 11 हो जाएगा A कितना 3 ठिक दो स्वाइन सुनने कोई का गुड़न फल तो सुनने को गुड़न फल क्या हो प्लस एन अपनए इसको रख देना है तो सबसे पहले इसका फार्मूला इसका बनाएंगे M upon N का मान ग्याद करना है तो सबस्परे लिखिए M upon N प्लस N upon M इसी का मान ग्याद करना है तो सबसे पहले इसको हम क्रास गुड़ा कर देते हैं अगर M का M में गुड़ा होगा तो क्या हो जाएगा M square N का N में होगा तो N square और नीचे क्या जाएगा M N ठीक दोस्तों अब इसको हम क्या लिख सकते हैं चले देखिए अगर इसको हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं आपे M इसको हम लिख सकते हैं M plus N का whole square minus क्या 2 M N अगर इसको हम फार्बुले में तोड़ेंगे तो M square plus N square आ जाएगा अब प्लस क्या 2 M N और हम माइनस 2 M N से कर जाएगा तो फिर यही आ जाएगा ठीक दोस्तों तिसले इसको हम ऐसे लिख देंगे और नीचे क्या हो जाएगा M N ठीक दोस्तों अब इसको हम हल कर लेते हैं M plus N का माण निकला था M N का माण निकला है minus 4 upon 3 ठीक है अब इसको आफ हल कर लेजिए हल करेंगे तो 11 का square करेंगे तो 11 ग्रह में कितना है देख दोस्तों 121 आ जाएगा और नीचे कितना है 3 का square 9 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 4 दूनी 8 वटे कितना हो जाएगा 3 अब पूरे वटे minus 4 वटे 3 हो जाएगा ठीक है दोस्तों अब हम अगर इसको हल करना चाहें तो क्या लिख सकते हैं सबसे पहले यहां देखिए इसका LCM हम लेंगे कितना हैगा 9 आ जाएगा उपर 9 लेंगे 31 काईस हैसा ही रह जाएगा 3 तरिक का 9 3 आएगा 3 अड़ कितना हो जाएगा दोस्तों 24 हो जाएगा ठीक है और नीचे कितना चाहेगा minus 4 upon 3 ठीक है अब हम क्या करेंगे 3 से कर जाएगा हमें साब बटे का बटा कहा चला जाएता है सबसे उपर तो 121 प्लस 24 24 एसर रहने दीजे अब बटे कितना 9 अब यह क्या हो जाएगा पलट जाएगा त्यारी 3 बटे कितना हो जाएगा minus 4 हो जाएगा ठीक है तो 3 से काड़ यह 3 तरिक का 9 कड़ गया ऊपर वाला कितना जोड़ेंगे 4 एक कितना हो जाएगा 5 और 224 उपर 145 आजाएगा और नीचे 4 तिया ही 12 है नहीं minus 12 145 उटे minus 12 आपका क्या हो जाएगा दोस्तों यही answer हो जाएगा ठीक है चले question number 7 देख लेते है question number 7 बोला है बाउपद x square minus 3 के सुन्य ज्यांद कीजिए और सुन्य को तथा गुडांकों के बीच की संबंद की सत्ता की जाच कीजिए ठीक दोस्तों तो सबसे पहले जो दिया उसको लिख लिए बाउपद कितना दिया है लिखे बाउपद बाउपद जो दिया उसको लिख लिए बाउपद दिया x square minus 3 तो सबसे पहले जो इसके दूस्रे वाले स्वाल में आप करते चले आए थे दूसरे वह दूस्तर अब क्या होता है, प्लस माइनस लग के करणी लग जाती है, तियानि करणी कितना हो जाएगा, प्लस माइनस 3, ठीक है दोस्तों, अब यहां दिखें, यह सका दो मान निकला, एक प्लस में, यह क्या निकला, माइनस में, यह प्लस करणी के अंदर 3, और माइनस करणी क कुमा कंड़ी गंदर 3 टीक तो अब यहां से आप को सत्यता की जाँच करने के लिखे सत्यता की का किया इंच वैह जो की लिखने के बाद यहां से लिंगे सफ्क्वाइर माईनस त्री यहां से अगर एक आमान निक्क लेंगे तो ए बराबर क्या निकलेगा एक और बेस जीरो सी निकलेगे दोस्तो तो माइनस 3 क्योंकि ब्राबर जीडो सिली निकलेगा यहां पर एक्स का कोई गुडांक नहीं है ठीक है अचरपाद दिया है और एक्स स्क्वाइर का गुडांक तो अब हम निकालेंगे सुन्य को का सुन्यको का योग फल सुन्यको का योग फल हो जाएगा करणडी का अंदर 3 माइनस प्लस और माइनस दिया है तो माइनस करणडी का अंदर 3 तो इसको ऐसे रहने दीजे करणडी का अंदर 3 प्लस माइनस माइनस करणडी का अंदर 3 तो सुन्य को का योगफल बराबर होता है माइनस B अपान A ठीक है तो माइनस B का दिया है मान सुन्य एक मान दिया एक सुन्य में वन से अगर भाग करेंगे तो कितना है का सुन्य ठीक तो तो फार साधान तोर पर हमारा कितना है सुन्य को का योगफल सुन्य और सुन्य को का योगफल फार्मूले से भी सुन्य आइनी सतता कि जहांच इसमें क्या निकली योगफल में शत निकली अब हम सुन्य को का क्या देख लेते हैं गुड़न फल लिखें यहां पर सुन्य को का गुड़न फल तो सुन्ने को का गुड़न फल क्या हो जाएगा रूट में 3 इंटू माइनस रूट में 3 अब माइनस यहां से कंड़ी उसे कंड़ी गुड़ा करेंगे तो कंड़ी हड जाएगी बचेगा सिर्फ कितना दोस्तो माइनस 3 ठीक है करणड़ी आते हैं तो कंड़ी का गुड़ा होता है कंड़ी से कंड़ी क्या होती दोस्तो हड जाती है मेंस भड कि माइनस तो क्या होता है एक तो देखे सुन्ने को का गुड़न फल माइनस त्री आया साधान तोर पर और फार्मर मूले से भी कितना है माइनस त्री तो तहां सत्ता की जाच जो हुई हो सत्य ठीक है दो चलिए अब हम नेस्ट के चले देखे दोस्तों क्योश्चन नमबर एट क्योश्चन नमबर एट बहुपद 48 प्लस 2 x- x-square के सुन्यक ग्याद किजिए और सुन्यक को था गुड़ांकों के बीच संबंध की सत्ता जाच कीजिए तो सबसे पहले हम बहुपद लिएंगे बहुपद क्या दिया आपका 48 अजा नमबर इप्लस 2 x- x-square ठीक है दोस्तों तो इसमें सबसे पहल करेंगे परले हिसको सीधा बनायेंगे तो हल लिखेज यहां पर ठीक दश्बस तो एक्स्वेयर माइनस में पढ़ले इसको वह मिनाएंगे तो यहां संगर यह करेंगे माइनस को माइनस प्लस मैं देगा हो पिलस मी क्या हो जाएक दोस्तो 48 बरावर जिरौ जो प्लस में था वो माइनेस में हो गया जो मैं अग्रोश मैं यह सुनने के पास टो सुनने हो जाएक घ्लीक तो लौ एक स्कोर माईनस लौ किसीशना कर दो तो वह सुने में तो सूनने हो जाएगा अब देखे दिविखाद बहुपत क्या बना है x square minus 2x minus 48 अब ऐसा पहाडा पढ़ी है पहाडा पढ़ने अब कितना है 48 आए और जोड़ने घटाने अब कितना है 2 आए ठीक दोस्तों तो यहाँ लिखे x square अब कितना है 8, 6, 48 अब यहाँ लिख सकते हैं 8x plus 6x minus 48 बराबर 0 अब हम यहाँ से 2-2 क्या बना लेंगी जोड़ा बना लेंगे इसमें कुछ कामन दिख रहा है तो इसमें क्या कामन है x जब x कामन लेंगे तो क्या होचेगा x बचेगा और यहाँ minus 8 यहाँ से x दो बाहर हो गया प्लस 6 यहाँ सकामन दिख रहा है तो क्या होचेगा x plus minus minus 8, 48 यहाँ कितना जाएगा 8 बराबर 0 तो दोनों कोष्टक मिल लाए ना दोस्तो तो इसको एकसान दिख लिए x minus 8 अगले कोष्टक में x plus 6 is equal to 0 ठीक है अब क्या करेंगे x minus 8 बराबर क्या मालेंगे 0 x बराबर क्या निकलेगा 8 ठीक दोस्तो यहाँ x कमान कितना निकला x सुन्यक कितना निकला 8 अब हमें हाँ मालेंगे x plus 6 बराबर 0 मानेंगे x बराबर क्या निकलेगा minus 6 6 सुन्यक क्या निकला है is 6 निकला अब आगे देख लेते हैं सबसे पहले सुन्यक जब निकलेंगे 8-6 ठीक है इसके 2 क्या खुरेट इसके दो सुन्यक निकलेंगे अब आपको क्या करनी होगा क्या सबसे पहले आप क्या करेंगे सत्यता की जांच करेंगे ठीक है तो लिखिए यहां पर सत्यता की जांच करेंगे तो पहले सबस्क्राइब क्या दिया था इक ब्राव क्या निकलेगा दो और तो V विधाक के निकलेगा है प्लस माइनस र्खावत ऑब हम गटा देंगे तो प्लस माइनस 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 च्ish जाएगा कितना गया दो साधानार तर पर कितना गया दो हम फारमूले से देख लेते डिक कउका है जुनने को का jam used two music लिता लिए rotate to the cut तो सब्सक्राइब दो तो फार्मूले से भी दो और और क्या सदान तौर भी दो आया सुन्य को का यह वह वह आपस में बराबर आता है सथ हुए अब सुन्य को का हम क्या निकालते हैं गुडण फल तो लिखिए शुन्य को का गुड़न फल तो सुन्ने को का गुड़न फल निकालेंगे तो क्या हो जाएगा आठ दिया गुड़ते माइनस क्या दिया अच्छा तो आठ छांग कितना हो जाएगा दोस्तों 48 माइनस क्या निकलेगा 48 निकलेगा सुन्ने को का गुड़न फल किन्दा निकला समय कब और सबस्ते में कि तो 0-48-48-48 से ऑर संधान तो की योगफल थी आपस में हम कяж सकते हैं सत्तदा की जाओ जो है वो सत्य हुई आपड़े टीक है तो हम चलिए क्योस्चिन नंबर हम देख लेते हैं नौ कि extra step coupon नंबर नौ क्यश्ट के या कि यह बाउपद x sqear x- Σ्क्यार één का एक शुन्य एक है तो के क्या मान कि कीजिए तो सबसे पहले के लिख की लिजे पार से च स्क्राइब प्लस ग्रती के ज्वाप दिया रहा है उसको लिखी लीजिए उसके बाद सुनियाख क्या दिया है एक यह एक क्या मान टिया है और के को हमें क्या ग्याद करना है मान ग्यार करने है ठीक दोस्तों तो चलिए हम इसको क्या कर लेते हैं हल करते हैं तो अहल में लिखिए प्लस प्लस के बराबर क्या माल लेंगे जीरो माल लेंगे ठीक है दोस्तों अब जहां चहां एक्स दिया मां क्या रख देंगे एक तो यहां एक हो जाएक हो जाएगा स्क्वाइब के बराबर जीरो एक का इस्कौार करें एक ही आएगा यहाँ पर लृड़े से हैं एक बराबर क्या जाएगा जीरो एक क्या है दोश्थो प्लस-प्लस-ब्र बराबर जीहरो हमें किसकी मानन question देख लेते हैं Question no.10 जिए तो द्रीघाद बहुपत करने के लिए सबसे पहले आफ फार्मूला समझ लिए dosuto द्विघात बहुपद ग्यांत करने के लिए हमारा एक फार्मूला होता है द्विघात बहुपद तो द्विघात बहुपद ग्यांत करने के लिए सबसे पहले एक फार्मूला समन लेजिए हमारा फार्मूला होता है एक्स स्क्वाइर माइनस शुन्यको का योग का योग भगल में क्या X plus 0 को का गुड़न 0 को का गुड़न फल बराबर 0 ठीक दोस्तो हमारा फार्मुरा है X square minus 0 का योग भगल में X plus 0 का गुड़न फल बराबर 0 यानि x square minus 0 का योग क्या हो다 है alpha plus beta तो इंटु बहुत्ता यह आपका फार्मला नीकल जाए 2 11 स्क्वार माइनस अलफा प्लस बीटा बगल मैं एंतू अलफा प्लस अलफा बीटा बराबर जीरो यह आपका मेन ठीक दोस्तों तो दस्टों को हम इसी फार्मले से हल करतें तो चलिए देख लेते हैं कवेश्च nhân नमबर तो हमाला जो सवाल है उसकर अम्हल कर लेते हैं तो क्वेश्च hearn क्या बोला है कि घ्ळाइठ यघ्यात गया से जिसके समकुंपर्णफव करंशी करना हो दुदध करना है ध्याइठ करना को देकर मेंपर्णफव करना को चल्णा है और दसमे का पहला तो एक बटा क्या दिया है चार कामा माइनस एक ठीक दोस्तों तो इसमें सुनने को का योग और गुणन फल क्रमसा दिया गया है हमें दिविखाद वाउपद ज्यांत करनी है तो हम हल करते हैं यहां से इसको और समझ लिए आप लोग बढ़िया से तो यहां से अलफा प्लस बीटा बराबर क्या निकले दोस्तों एक बटा चार यानि सुन्ने को का योगफल एक बटा चार है और सुन्ने को का गुणन फल अलफा बीटा बराबर क्या हो जाएगा माइनस एक ठीक दोस्तों यह सुन्ने को का योगफल है यह सुन्ने को का गुणन फल है आपके सामने आपका फार्मूला रखा गया, तो इहां लिखे, हमें क्या पूछा है, द्विघात बहुपद ग्याद करना है, तो सबसे पहले लिख दीजे आप यहां पे, द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद, तो द्विघात बहुपद ग्याद करना है, कर ली तो एकष डीफौर ऐसे ही रहएगा माइनस अल्फा प्लस बीटा ताब मान कितना या रक process कि रहए году एकष प्लस अल्फा बीटाल्फा बीटा का मान कितना है माइनस एक बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों सुन्दियों हो जाएगा टीक है तो चलिए अब आगे हलका लेते हैं, यहां देखे, x square ऐसे ही रहेगा, minus 1 आपान 4 x v ऐसे रहेगा, plus minus क्या होजाएगा, minus 1 बराबर 0, ठीक है, यहां बटे में 4 दिख रहा है, 4 कम क्या करेंगे, cross गुडा करेंगे, तो 4 का x में करेंगे, तो किन्दा हैगा, 4 x square minus, x का 1 क्या हो करेंगे तो क्या हो जाए गाए Bbb gd नीचे हमारा मान नहीं रहना चाहिए इसलिए इसको सुनने के पास भेज देंगे तो इसे ज़िए और उड़ा तो सून्ने हो जाएगा आप 4X स्क्वार माइनस x माइनस प्वर आपके निकल जाएगा शुण यह आपका आंसर जाएगा टिक दो तो चलिए हम दसमे का दूसरा देख लेते हैं तो इसको हम हल कर लेते हैं ठीक है दोस्तों चलिए हल करते हैं जब हम ईसका हल करेंगे तो सबसे पहले सुन को का यव फल यानि alpha अपूल प्लस बीटा बराबर रूट में प्लफ़ अब बूड़ है उट्वल इन्टू बीक्टा बराबर एक बटा तीन ठीक है दोस्तों तो हमें क्या ग्याद करना है तो हमें द्विगाद बहुपद तो द्विगाद बहुपद का फार्मूला क्या होता है एक्स सक्वयर माइनस अलफा भुद बहुदध फलस थीन बहुद दूस्तों अलफा बीट का अलफा संग्यगाठ भटत अब थीन बटे में तो हमँद भटे का रिखना चाहिए लिख सकते हैं भटता शुद्ध इह तो लिखे का एं 고ाइए थीन का गुड़ा इसमें क्या हो जाएगा 3x स्क्वाइर माइनस 3 की इसमें करेंगे तो इतना हम पूरें लिख देंगे अब क्या करेंगे तुछ त्थी यह हो जाएगा सबसे पहले आप नहीं यह लिखेंगे Hull और Hull में लिखने के बाद आप सबसे पहले क्या निकालेंगा alpha प्लस beta यानि सुन को कह योज फल, तो alpha प्लस beta परवद क्या दिया है, चून दिया है, और alpha into beta परवद क्या दिया है, root में 5 दिया, ठीक दोस्तों? अब आपको दुघात बहुपद बतानी है, है तो दुव्हात बहुपद लिए फर्मूला उता है एकस इसक्वायर माइनस अल्फा प्लास बीटा बगल में एकस प्लास अल्फा-बीटा ब्राबर जीरू ठीक दोंसतो एकस ऌधा अैसे ही रहेगा माइनस अल्फा-प्लास बीटा प्लास रूट में फाइब बराबर सुने ठीक दोस्तों तो आपका यहीं पर क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा चलिए हम नेक्स्ट क्यों देख लेते हैं क्योश्चन नंबर 11 यहां लिखें क्योश्चन नंबर 11 देखें दोस्तों क्योश्चन नंबर 11 है एक दूइघात बहुपत ग्यांत कीजिए जिसके सुन्ने को को योग धा गुड़न फलकरमसर दी हुई संख्या है है ठीक दोस्तों सेम सेम दस्वे के जैसा है वह ऐसा ही करना है तो सब सब देख तस्वें का मere ame का वाला तो हमें का पहला दिया है एक खामा एक टिक है अब हम इसको हल करते हैं तो सुन्नेकों का योगफल था गुड़न फल दिया है तो करके हम से सुन्नेकों का योगफल योगफल क्या निकलेगा अलफा प्लस बीटा बराबर एक निकलेगा और अलफा इन्टू बीटा बराबर क्या निकलेगा माइन सुरी एक निकलेगा ठीक दोस्तों ये भी एक निक अब हम क्या निकार माँद द्वीघाद बहुपद ना है तो द्वीघाद बहुपद का आपका फर्मूला वता है x2 मायनस अलफा प्लस बीटा बगल में x प्लस अलफा बीटा ब्राबर 0 तो यक्षिस्ट रहेगा माइनस अलफा बीटाग मान कितना एक गुड़े में एकस प्लस अलफा बीटाग मान कितना है दोस्तो एक बराबर जिरो एकस का एक करें गुड़ा क्या आएगा दोस्तो एकस स्क्वार माइनस एकस प्लस वन बराबर क्या निकलेगा जिरो यही आपको क्या हो जाएक दोस्तो आंसर हो जाए टीक है तो चले हम नेश्ट को लेक्षन देख लेते हैं अ कि देखे दोस्तों 11 नमबर का दूसरा देखिए 11 नमबर का दूसरा आपका तो सबसे पहले आप लिखेंगे हल और हम यहां देखें क्या दिया है तो दिया है आपका सून निकों का योगफल प्लस बीटा नूलप कि अलफा प्लस बीटा पराबर क्या दिया है माइनेस एक बते चार को इनट बीटा पराबर दिया है कि 1 बते चार टिक दो दोश्तो अब को इसको हमें पिड्री घात घुली народ लगया एंठाओं लता हो यहां पर 12 घुछ डूड़ी अमुखके तो अफहाइं रच क्या करेंगे यहां लिखें पहले क्या था फार्मूला एक्स अस्क्वार माइनस आल्फा प्लस बीटा बगल में एक्स माइना प्लस अलफा बीटा बराबर जीरो ठीक दोस्तों तो एक्स स्क्वाइर ऐसे ही रहेगा माइनस अलफा प्लस बीटा कमान कितना है माइनस एक बटे चार बगल में एक्स प्लस अलफा बीटा कमान एक बटे चार बराबर क्या हो जागा दोस खुट करेंगे तो चार चार से चार कट जाएंगे तो इक बडाबर 0 हम चार क्या करेंगे क्रास गुड़ा कर देंगे जीरो मोद गुड़ा करेंगे जीरो हो जाएगा बचसे कितना फोर एक्स स्क्वाइर प्लस एक्स प्लस वन बड़ाबर जीरो यही क्या हो जाए को अंसर असौह तो चलिह हम निज्चक देख लेते हैं कि क्यूस्चन मों ग्यार का तीसरा ग्यारा का तीसरा देखे दोस्तो चार कामा एक ठीक दोस्तो तो ग्यारा का तीसरा देख लिए चार कामा एक दिया है चले इसको हम हल करते हैं सबसे पहले आप क्या करिए क्या करिए यहां से वहमें चुन्यकु का यहधिया यहांत्या प्लस बीटा ब्राबर चार हो जायेगा अब इसका फार्मुला लिख दीजए इसका फार्मूला किया है दोश्तों एकस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा ठीक है तो नेस्ट क्योश्चन देखेते हैं क्योश्चन नमबर 12 क्योश्चन नमबर 12 आपका यह दि बहुपद ए एक्स स्क्वार माइनस फाइप एक्स प्लस सी के सुन्यांको का योगफल और गुड़न फल करमसर प्रतियक कि 10 के बराबर हैं दोनों यानि सुन्यांको का योगफल और गुड़न फल्चन दनों किसके बराबर हैं तो सबसे पहले हम क्या निखेंगें सुन्यांको का योगफल क्या है दस के बराबर है और द्युगाद बहुपद लिग लिजिए सबसे पहले द्युगाद बहुपद क्या दिया है आपका एकस स्क्वार माइनस 5 एकस और प्लस सी ठीक दोस्तो तो इनका योगफल और गुड़न फल किसके बराबर है 10 के बराबर तो सबसे पहरे इनका फ़ल SAY हम 10 के बराबर करदेंगे लेकिन सबसे पहले क्या रिखेंगे हल हाई हल करते समय आप ध्यान दीजी कि गोपन कि ना दिया है अफे एक अमान ऊपर च मझें शीत अहां बताना है याशन तो सब पर लिके सुन्य आंकों का योगफ़ल को को अजय को योगवद कि बराबर क्या होता दोस्तों अपाना-न ए रोत है कि सुन्य को का योगफल क्या होता है मैनश भी आपानEY चुर्नी को का यॉपषल कित लिफ न्न दिया है तो 10 पर आबर क्या प्लस हैंनि और निकलेगा यह यहां चला जाएगा याद इसका अगुडा कर लिजे इसका यहां करेंगे तो क्या हो जाएगा यह बराबर निकालेंगे तो पांच बटा क्या जाएगा दोस्तों दस आजएगा तो अब हम बी का मान निकाल लेंगे सी का स्वरी सी कमान निकालने के रिए क्याल फार्मर लगाएंगे सुन्यां को का सुन्य को का गुडन फल बराबर क्या होता है C अपान A ठीक है दोस्तो तो C अपान A होता है तो गुडन फल किनना दिया है 10 दिया है C कमान C ही रहेगा A कमान क्या निकला है 1 बटा 2 ठीक है यहाँ देखे A कमान किनना निकला 1 बटा 2 तो लिखे 10 बराबर ना इसे 10 बराबर बटे बटा कहां चला जाता दोस्तों उपर तो क्या हो जाएगा 2C जब भी बटे का बटा रहेगा तो मुस्थ उसको उपर गुड़ा करें तो बटे में कितना हो जाएगा तो कितना जायगा तो सी एक आपका अंसर निकलेगा तो यह निकल जायगा एक बटा दो और झाल निकल जायगा और पांच यह ए आप क्या नमर्ट 13 आपका बहुपद X स्क्वार प्लस एक बटा च्छायक्स माइनस दो के सुन्याग ज्यांत कीजिए तो इस बहुपद के गुडांकों और सुन्यांकों के वीश संबंदों की सत्ता ज्यांत कीजिए सत्यापन कीजिए ठीक दोस्तों जैसे आपने पहले सवाल करते चल प्लस वाण श् Harcotta requests लें हम जीड़ीयlvania तो इसका हमें क्या निकालना है सबसे पहले सुन्याक निकालेंगे ठीक है उसका सत्य निकाल लेंगे ठीक है उसका की जांस करेंगे तो वही सत दा तो यहां से हम क्या निकालेंगे यक्स का मान निकालेंगे ठीक दोस्तों तो 12-72 यहां कितना जाएगा दोस्तों बहतर आपको मन में लिए रहना है जोड़ने घड़ाने कितना है एक है तो 12 कितना हो जाएगा तो चलिए हलकर लेते हैं लिखिए 6x स्क्वायर प्लस 9x माइनस 8x माइनस 12 इसक्वाल टू जीरो ठीक है अब क्या गरेंगे दो-दो का हम यहां बना लेंगे जोड़ा दो-दो का जोड़ा बनाएगे इसमें देखिए से दो यहां रहें ठील से 26 भी कर जाएगा थीं से न southerniding यहां पर किया हो जाएग कामनó lux तो बचेक क्राइग तो बचेक में सिद्स माइनस चारत याई बार है ठीक है बराबर जीरो अलोगे टू एक सिस्टी माइनस थी इसमें भी है तो प्लस त्री प्लस हो जाएगा ठीक है तो प्लस थी का मन फो जाएगा और यहां प्रक्षे तो इतना समझा है अब आपको क्या करनी है अपने मन लेना पर आबर में तो यहां सा अगर हम क्या निकलेगा माइनस 3 एक्स पराबर निकालेंगे तो माइनस 3 अपान 2 निकलेगा ठीक है तेहनी एक्स कमान यहाई एक निकल एक सुन्यक निकला एक्स पराबर माइनस 3 अपान 2 दूसरा सुन्यक निकालेंगे तो क्या आएगा 3x-4 is equal to 0 3x पराबर निकालेंगे तो क्या आएगा 4 इस तरह म हों में क्या करनी होती है सतता की जांच करनी होती है तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे है एकसी स्क्वायर प्लस बान ड्रेस्ट या तो यहां पर जो निकला था लास्ट में six squareng plus x-12 यहां लिग..., दीजिए आप यह लिख दीजिए 6 x squareằng plus x-12 च adults के सुन्यक ठीक है तो इसके सुन्यक क्या निकले हैं इसके सुչन्यक निकले है माइनस तीन वटे 2 और कि चार वटे 3 ठीक है इसके दो सुन्यक निकले मैं इसको लिखने के बाद आपको क्या करना है शुन्यको का योग फल सत्यापन करने के लिए क्यान लिख दीए सत्यापन दो सुन्य को का योग फल हो निकालने के लिए क्या करें इसका क्या करेंगे करेंगे तीन तरीक का अब हम फार्मूले से निकाल लेंगे सुन्यको का योगफल तो लिखें यहां पर शुन्यको का योगफल तो सुन्यको का योगफल जब निकाल लेंगे फार्मूले से तो क्या होता है माइनस भी अपान ए ठीक है दोस्तों फार्मूला होता है तो अब देखें माइनस भी बी क का यह आधा वह यंपन दोस्तों आपको वार मुले से निकला कि एकण यहाइए करते उwny यह च्छायर क्यों करते है दिखिए और धान का सत्यापन करते हैं तो लिखिए हैं याँ पर सुन्यको का का गुडन फल तो गुडन फल कितना मान निकला था माइनस 3 अपान 2 निकला था एक सुन्याग दूसरा सुन्याग निकला था 4 अपान 3 तो माइनस क्या निकलेगा माइनस दो निकलेगा साधान तब पर अब हम फार्मूले से निकालेंगे सुन्यको का गुड़न प्रवाइब के लिए अपल बराबर स्पान माइनस 12 एक अमान 6 वार माइनस दो आ गया देखें यहां मारेनस ढाल था यहां भी मानेस दो यहां बहुदें सप्छा कर दोटर यहांभी मानेस दो आई तो इसका सत्यापन हो गया सुन्यकों का गुडण फल्द और फार्मुलेस से आपस में क्या है सब बराबने ठीक दोस्तों तो चली हम नेस्ट कोईशंग के देखें दोस्तों क्य नमबर 14 कि गुड़न खंड द्वारा बहुपद 7y स्क्वार माइनस 11 अपान 3y माइनस 2 अपान 3 के सुन्या ज्यांत कीजिए तो इन बहुपदों के गुड़ांकों और सुन्यांकों के 20 संबंद सत्यापित कीजिए ठीक दोस्तों सेम सेम तिरह में जैसा है तो चलिए पहले हम इसको हल कर लेते हैं तो क्या दिया है सेवेन वाई स्क्वार माइनस 11 अपान 3y और माइनस 2 अपान 3 is equal to सुन्य ठीक दोस्तों अब हमको क्या करना है यहां पर सबसे पह इसsation 7y माइनस ग्यारा ब shortest 3y-्माइनस दो बड़े थी Bye-3 3 भरबर 0 अपर रहे हम क्या की बंढ लेंगे इसके बटे एक बनकि अल्सें कीद्ना ऑगा 3 काटींके तीन सथे कितना जाएगा एक कि क्स्वाइस स्क्वार माइनस सीनतों कितना चाहिए गे وяг माइनस जीरो निकल जाएगा तीक है अब यहांसे क्या करेंगे है घृड़न कर लेंगे ठीक दो खंड मनाये है 15 इसमें क्मध्या करेंगे 21 कितना होगे 42 बहारीच था कि दूर तो इस दूर फिलिखना नहीं होता थो इस इसको तो इसको मुन में लिए रहे तो चाउदा त्रीक बैलिस और चाउदा में सकता हैं तो यहां लेगे 21 स्क्वार माइनस चाउदा वाई प्लस तीन वाई माइनस दो परावज़ ठीक डोस्तों अब हम दो-दो का यहां पर क्या पना लेंगी जोड़ा तो देखें सास से कट जाएगा सास से चवोदा भी कर जाएगा यानी यहां पर साथ y कामन हो जाएगा ठीक दोस्तों अगर अम से 7y कावन कर लेंगे तो साथ से देखे साथ तरीक 21 वाई से कावन हो एक बचा है मैंने साथ दूनी 14 वाई एक निकल गया है प्लस बचेगा यहाँ पर 3y-2 is equal to 0 ठीक है अब क्या करेंगे आप 3y-2 3y-2 मिल ला है तो 3y-2 एक कोष्टक में लिखें अगले कोषटग में 7y प्लस 1 बराबर क्या मानलेूवे शुन्नि मानलेज़े त्युक्सतो अब आपको क्या करनी है है हम यहां से सुन्यक निकालेंगे ठेक है तो सुन्यक निकालने के लिए सबसे पहले क्या करिए इनको अलग अलग जीरो के बराबर मान लिए ठीक दोस्तो तो चलिए देख लेते हैं तो यहां लिख देंगे हम 3y-2 is equal to क्या सुने अलाग अलाग सुने वानेंगे तो 3y बराबर इस तरह माइनस में दरजा किसमें हो जाएगा अगर से हमकी निकल गया चलिए अब लिख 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 लिजी हैं यहां पर समिकरण आपका क्या था 217-1 y2-2 के सुन्यक, इसके सुन्यक क्या निकलेएे आपका, 2 बटा 3 और 2 बटेष तक है, इसके सुन्यक इदने निकलेएं, दो निकले सुन्यक, जब सुन्यक दूर निकल जाएगा, सब्सक्राइब करेंगे कर दो संयको का योग फल पर निकाल लेकित है तलिखें यहांपे सुणको का Ya सुन्यको का योग फल तो सुन्यको का योग फल कितना है पहले क्या दो बटा तीन और प्लस माइनस एक बटा कितना दिया है निकला है साथ ठीक है दोस्तों तो सबसे पहले दो बटा तीन ऐसे ही रहेगा प्लस माइनस माइनस एक बटा क्या हो जाएगा साथ इसका गुड़ा कर लेज़े साथ दूनी 14 और 14 माइनस तीन एक का तीन बटे साथ रिक एक कईस आ जाएगा ठीक दोस्तो अब आगे हल कर लेते इसको 14 में से तीन घटे के किना चाहेगा 11 बटे क्या एक कईस तो साधान तौर पर 11 बटे कितना आ गया दोस्तो 21 आ गया अब सुन्ने को का योगफल हम किस से निकाल लेंगे फार मूले से निकाल अब हम निकालेंगे सुन्ने को का गुड़न फल शुन्ने को का गुड़न फल बराबर क्या होगा तो दो बटा तीन गुड़ते माइनस एक बटा साथ ठीक है इसका गुड़ा करिए गुड़ा में सा उपर उपर को होता है भिन्न में तो माइनस दो आ जाएगा तीन सत्य कितना आ गया एक किसा आगा ठीक दोस्तो अब हम इसको फार मूले से निकाल लेते हैं सुन्य को का गुड़न फल बराबर सी अपान क्या होता दोस्तों ए तो सी का मान कितना है दोस्तों माइनस दो एक आवान कितना है एक किस तो देखिए सुन्य को का गुड़न फल जो निकला साधान तो और माइनस दो बटा एक इस निकला और फार मूले से सब्सक्राइब धुक्त्राइब कर दोस्तों कि अंगे सबस्क्राइब सब्सक्राइब जिसके सुन्य को का योग और गुडन फल करम्स दिये गए यानि सुन्य को का योगण और सुन्यकों को सबसे पहले हम क्या करते हैं घ्यांत करना है तो सबसे पहले लिखे हैं हल लिखने के बाद सबसे पहले क्या लिखे हैं आपे दुगात बहुपद ग्यांत करने के लिए दुगात बहुपद ग्यांत करने के लिए फार्मूला तो आपको पता ही होगा ठीक है दोस्तों दुगात बहुपद और नहीं पता तो अमने बताया लफाविटा इनके अधिक अंदर दो बगल में एक्स प्लस ऑर वेखया दिया मानश 3 बटे 2 बराबर क्या हो जाए दोस्तो जीरो ठीक है अब हम क्या करेंगे प्लस मैंस इसको ऐसे लिख देंगे x square minus root में 2x plus minus minus और 3 upon 2 is equal to 0 ठीक दोस्तो अब हम क्या करें बटे में जो है उसका पहले हम क्रास गुड़ा करेंगे तो इसका यहां गुड़ा करेंगे क्या हो जाएगा 2x square minus इसका इसमें करेंगे 2 root में 2x minus 3 बराबर 0 पूर्य के बटे कि इनना दो ठीक देस्तो अब हम क्या करेंगे दो कर जीरो के साथ भेज देंगे तो पूरा 0 हो जाएगा बचे क्या 2x square minus 2 root में 2x minus 3 is equal to 0 समीक्रण हमारा बन गया अब आपको क्या करनी है जब समीक्रण बन जाएगा यह आपका पहले द्विघाद बहुपद निकल गया अब इसी द्विघाद बहुपद से आपको क्या बतानी है इसके सुन्यक बताने तो चलिए सुन्यक बता देते हैं अब लिखे 2x square minus 2 root में 2x minus 3 द्विघाद बहुपद निकल गया अब शुन्यक ज्याद करने के लिए क्या करेंगे बराबर में 0 मान लेजे अब इसका यहां गुड़ा करें दो का गुड़ा इसमें किसमें करें तीन में तो तियां कितना हो जाएगा अच्छा को दोस्तों ल दोस्तों 2x square minus 3 under root 2x minus plus कर देंगे ठीक दोस्तों नहीं तो जूड़ जाएगा तो root में 2x minus क्या हो जाएगा 3 बराबर 0 देखिए इसका अगर हम गुड़ा करेंगे 3 का 3 यहां इसके पले एक है root में 2 से root में 2 होगा तो बचेगा root में 2 root हड़ जाएगा तो 3 2 कितना हो जाएगा दोस्तों जोड़ने घटाएंगे तो दो करणी के दर 2 आ जाएगा ठीक दोस्तों तो चलिए हम यहां से क्या करेंगा अब 2-2 का जोड़ा बना लेंगे इसमें कुछ कामन दिख रहा आपको इसमें से देखिए अगर हम यहां से कुछ कामन नहीं दिखेगा तो यहां से काणी कांडि कांडर हम वह घंखेए घ्रीक कांड़े हैं लिख से लिख लिख सब्सक्राइब प्लस इसको यहां पर क्या कामन कर लेंगे एक कामन करेंगे ठीक दो तो बच्वाइब कंदर 2X और माइनस 3 बराबर 0 ठीक दो अब कंदर 2X माइनस 3 मिल ला है तो इसको एक कोस्टम कर लिजे कंदर 2X माइनस 3 अगले कोस्टम में बच्वाइब कंदर 2X प्लस 1 is equal to 0 ठीक है अब हम इसको अलाग-अलाग बराबर कर लेंगे ठीक दो तू सबसे पहले कंदर सी एक इख वो जाएक तो इखक देंगे तो दूसरा सुन्यक निकल करणे के अंदर 2 एक वार्बर क्या हो जाएक जीरो तो यहां से हम एक कांड़ी थेंगे तोक्रिकंदर दो एक इकैस निकले किसे न थे मायनेमस एक न 근데 कर लेंगे तो मायनिस एक बटा जाए गता किन्हागा के दोस्तो दो आ विद्वोस निकलेंगे तीन करन्रीक अंधर 2 कॉमा माइनस एक इक कांडीक अंशर हो जाएक कास दो मैंना दोस्तों वीडियो का सबस्क्राइब कर दिए और करेंदेया impress सक्राइब तो चलिए आप बस आज के लिए इतना ही अब हम आपसे मिलते हैं नए वीडियो में एक नया शेप्ट लेके तब तक के लिए बाई बाई जय हीन जय भारत